हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learning with Gautam YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं class12 Geography यानी कि भूगोल के most important VVI objective question answer को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लस रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसी में से कई सारे क्वेश्चन आपको डायरेक्ट बोर्ड एग्जाम में भी देखने को मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से, यानी कि जो चार ऑप्शन दिया हुआ है इसमें से आपको बताना है कौन एक मानव भूगोल का उपागम नहीं है। तो मात्रात्मक क्रांति जो है ये मानव भूगोल का उपागम नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका। याद रखिएगा कि कौन एक मानव भूगोल का उपागम नहीं है, तो मात्रात्मक क्रांति। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि जो है वो सर्वाधिक, यानी कि सबसे ज्यादा जनसंख्या वृद्धि किस महाद्वीप में होता है? तो एशिया में नहीं होता है, याद रखिएगा अफ्रीका महादेश में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अफ्रीका महादेश में जो जनसंख्या वृद्धि है वो सर्वाधिक है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा अफ्रीका महादेश में। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि मानव विकास की अवधारणा निम्नलिखित में से किस व्यक्ति की देन है? तो डॉक्टर महबूब उल हक की देन है मानव विकास की अवधारणा, यानी कि ऑप्शन में इसका सी हो जाएगा। याद रखिएगा मानव विकास की जो अवधारणा है ये डॉक्टर महबूब उल हक की देन है। अब अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से या फिर निम्न में से कौन रोपण फसल नहीं है? तो चाय और उसके बाद रबड़ और गन्ना, ये तीनों जो है ये रोपण फसल है, लेकिन चावल जो है ये रोपण फसल नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। और देखिए आप लोग के लिए जो पीडीएफ है वो तैयार कर दिए, इसमें जो है हर एक सब्जेक्ट का आपको पीडीएफ मिलेगा। आपका आर्ट्स में जो दस सब्जेक्ट होता है उस द, इसी दस में से आपका कोई पांच सब्जेक्ट हो सकता है, समझ गए ना। तो आप पांचों सब्जेक्ट का जो पीडीएफ है वो ले सकते हैं। ऑलरेडी कई सारे बच्चे जो है ये पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ ले चुके हैं। पीडीएफ का जो प्राइस है वो रखे हैं सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये। पच्चीस रुपये इसलिए ताकि हर एक बच्चा इसको अफोर्ड कर सके, किसी के पास कोई एक्सक्यूज नहीं रहे। पांच सब्जेक्ट में आपका कुछ भी हो सकता है, Hindi, history, political science, English, geography, music, home science, psychology, sociology और इकोनॉमिक्स। इस दस में से आपका आपका ही कोई पांच सब्जेक्ट होगा, समझ गए। इसी में से आपका कोई पांच सब्जेक्ट होगा। इसको लेना कैसे है तो देखिए इस नंबर पर आप लोग फोन पे, पेटीएम, गूगल पे कुछ भी करके पच्चीस रुपये इस नंबर पे seven nine zero three eight two zero eight nine one, उसका स्क्रीनशॉट आप लोगों को इसी व्हाट्सएप नंबर पर ही भेज देना, समझ गया। और अपना सब्जेक्ट बता देना और आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ में मिलेगा क्या क्या, तो आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों मिलेगा। आप लोगों को देख सकते हैं कि किस सब्जेक्ट में कितना ऑब्जेक्टिव रहेगा और कितना सब्जेक्टिव रहेगा। और इसका डिटेल में वीडियो आप लोग को पहले ही बता चुके हैं, डिटेल वीडियो बना करके, जिसमें बता दिए थे कि पीडीएफ में किस तरह के क्वेश्चन आएंगे, क्या क्या रहेंगे। और देखिए हर एक चैप्टर के वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा। जैसे हिस्ट्री में अगर मान के चलिए कि पंद्रह चैप्टर है, एक से पंद्रह चैप्टर है ना, पंद्रह को चैप्टर हिस्ट्री में है। अब पहला चैप्टर का जो इंपॉर्टेंट होगा ऑब्जेक्टिव में वो ऐड कर दिए, फिर दूसरा चैप्टर का जो इंपॉर्टेंट होगा वो ऐड कर दिए। इसी तरह से चैप्टर वन से लेकर के चैप्टर पंद्रह तक जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसी को ऐड किए हिस्ट्री में। इस, इस, इस हिस्ट्री में नहीं, हर एक सब्जेक्ट में इसी तरह से। अब सब्जेक्टिव में भी आपको इसी तरह से मिलेगा। पहला चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है उसको ऐड कर दिए, फिर दूसरा चैप्टर का जो इंपॉर्टेंट है वो ऐड कर दिए। इस तरह से पंद्रह चैप्टर तक जो भी इंपॉर्टेंट है लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, उन सभी प्रश्नों को ऐड किए। अब किसी किसी चैप्टर में देखिएगा कि पांच नंबर वाला क्वेश्चन ऐड नहीं किए पीडीएफ में, जो लिए होंगे वो देखे होंगे कि किसी किसी चैप्टर के पांच नंबर वाला क्वेश्चन ऐड ही नहीं किया, तो वो इसलिए नहीं किया उस चैप्टर से पांच नंबर वाला क्वेश्चन कभी बनता ही नहीं है, इसलिए से एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी है वही ऐड किए। तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं और पीडीएफ का प्राइस सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये रखें ताकि हर एक बच्चा इसको अफोर्ड कर सके, हर एक बच्चा ले सके और किसी के पास कोई एक्सक्यूज नहीं रहे वो पीडीएफ नहीं ले सकता और अच्छे से अच्छे नंबर ला सके इस पीडीएफ को पढ़ के, समझ गए ना।
और इसमें आपको हर एक सब्जेक्ट का पीडीएफ मिलेगा, समझ गए। जैसे होम साइंस का भी मिलेगा, साइकोलॉजी, हर एक सब्जेक्ट का जो भी आपका दस सब्जेक्ट है वो दसों सब्जेक्ट का आपका पीडीएफ मिलेगा, समझ गए। तो आप लोग इस पीडीएफ को ले सकते हैं इस नंबर पर मैसेज कर करके, समझ गए। अब चलिए अगला क्वेश्चन से शुरू करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी एक आर्थिक क्रिया ग्रामीण बस्तियों की मुख्य आर्थिक क्रिया है? तो प्राथमिक क्रिया जो है ये ग्रामीण बस्तियों की मुख्य आर्थिक क्रिया है, ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं और पीडीएफ के बारे में तो आपको बता ही दिए। तो अब अगला क्वेश्चन सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से भारत में किस राज्य में जनसंख्या घनत्व न्यूनतम है? भारत के किस राज्य में ना जनसंख्या घनत्व जो है वो न्यूनतम है, ठीक है ना। तो अरुणाचल प्रदेश राज्य में जो जनसंख्या घनत्व है, भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य में वो जनसंख्या घनत्व जो है वो न्यूनतम है, यानी ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज भूरा हीरा के नाम से जाना जाता है? तो लिग्नाइट जो है वो भूरा हीरा के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। याद रखिएगा लिग्नाइट जो है भूरा हीरा के नाम से जाना जाता है। अब अगला क्वेश्चन करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित किया गया था? तो भारत के तारापुर में भारत का पहला परमाणु ऊर्जा स्टेशन स्थापित किया गया था, यानी ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आईटीपीपी निम्नलिखित में से किस संदर्भ में वर्णित है? आईटीटीपी जो है ये किस संदर्भ में वर्णित है? चार ऑप्शन में से आपको बताना है। तो समन्वित जनजातीय विकास कार्यक्रम के संदर्भ में वर्णित किया गया आईटीटीपी को, याद रखिएगा आईटीटीपी को किस संदर्भ में वर्णित किया गया? तो समन्वित जनजातीय विकास कार्यक्रम के संदर्भ में। अब अगला क्वेश्चन करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा देश कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो चीन जो है ये कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि पर्वतों एवं ऊंचे पठारों पर किस प्रकार की बस्ती पाई जाती है? तो सीढ़ी नुमा, सीढ़ी नुमा प्रकार की बस्ती पाई जाती है पर्वतों पर, यानी पहाड़ों पर और ऊंचे पठारों पर सीढ़ी नुमा प्रकार की बस्ती, यानी ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत के किस राज्य में बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली प्रसिद्ध है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए। भारत के किस राज्य में बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली प्रसिद्ध है? तो मेघालय राज्य में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस महादेश में सबसे अधिक संख्या में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक जो होते हैं वो आते हैं? तो यूरोप महादेश में। यूरोप महादेश में जो सबसे ज़्यादा संख्या में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक जो है वो आते हैं किसमें? तो यूरोप महादेश में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस सब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि स्वर्णिम चतुर्भुज राजमार्ग क्या है, इसके बारे में बताएं। तो, तो पहले ही आपको बता दिए थे सब्जेक्टिव क्वेश्चन जिस समय कराए थे उस समय सब्जेक्टिव क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसका दोनों कराते साथ ही साथ चल रहे हैं। सब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको लघुत्तरीय प्रश्न भी करवाते हैं और दीर्घोत्तरीय प्रश्न कराते हैं और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो करवा ही रहे हैं। तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको पहले बता दिए थे कि स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग क्या है और कैसे है। तो क्वेश्चन था हमारा कि भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाली सड़क कौन सी है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा लॉरेंस सार क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? तो लौह अयस्क के लिए फेमस है लॉरेंस सार क्षेत्र, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अंगूर की खेती क्या कहलाती है? तो विटीकल्चर कहलाती है अंगूर की खेती, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा।
अब अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ज्योग्राफिया जनरलिस्ट के लेखक कौन है? तो बोर्नियस जो है ये ज्योग्राफिया जनरलिस्ट के लेखक हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार के लोग, जो बिहार के जो लोग हैं ये किस भाषा परिवार समूह से संबंधित है? तो द्रविड़ियन भाषा परिवार से संबंधित है बिहार के लोग। किस भाषा परिवार से? तो द्रविड़ियन भाषा परिवार समूह से संबंधित है बिहार के लोग, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है अंकलेश्वर क्षेत्र है, तो अंकलेश्वर क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो गुजरात में स्थित है अंकलेश्वर क्षेत्र, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है किस पंचवर्षीय योजना की अवधि 2007 से 12 थी? तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की जो अवधि थी वो 2007 से 2012 तक थी, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है? तो राजस्थान राज्य में अवस्थित है क्या? तो रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र, याद रखिएगा रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है राजस्थान राज्य में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन एक रेशेदार फसल नहीं है? चार ऑप्शन में सबको बताना है। तो मेस्टा जो है एक रेशेदार फसल नहीं है, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, मेस्टा जो है एक रेशेदार फसल नहीं है। अगला क्वेश्चन है हमारा किस वर्ष विश्व की मानव जनसंख्या जो थी वो छः अरब के पास पहुंच गई थी? तो वर्ष 1999 में, वर्ष 1999 में विश्व की जो मानव जनसंख्या है वो छः अरब के पास पहुंच गई थी, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। और सात अरब जो है वो 2011 में पहुंच गई थी। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से इनके जो चार ऑप्शन दिया हुआ इसमें सबको बताना है कि कौन एक उत्तर पूर्वी भारत के दक्षिणतम राज्य है। उत्तर पूर्वी भारत का दक्षिणतम राज्य चार ऑप्शन में से कौन है? तो मणिपुर जो है ये उत्तर पूर्वी भारत का दक्षिणतम राज्य है, यानी ऑप्शन में इसका क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन में इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या हमारा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कालाहारी मरुस्थल में कौन सी जनजाति निवास करती है? तो बुशमैन जनजाति है वो निवास करती है कालाहारी मरुस्थल में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कालाहारी मरुस्थल में बुशमैन जनजाति जो है निवास करती है। अगला क्वेश्चन है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो 2007 से लेकर के 2012 तक थी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि, जो कि हम ऊपर ही देख लिए थे, उसमें क्वेश्चन था 2007 से 2012 तक कौन सी योजना की अवधि थी? तो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि थी। और इसमें उसी वही वही क्वेश्चन को उल्टा करके पूछा जा रहा है कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो 2007 से 2012 तक, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा कि बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली कहाँ पर फेमस है? तो मेघालय में। प्रसिद्ध कहाँ पर है? तो मेघालय में बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली जो फेमस है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है नव निश्चयवाद के प्रवर्तक कौन है? तो टेलर जो है ये नव निश्चयवाद के प्रवर्तक है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जितना भी आप लोगों को क्वेश्चन करवाएं सभी क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से करिएगा, क्योंकि सभी क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट ही चूज करके सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए, समझ गए ना? तो सभी क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से करिएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा, तो उनतीस नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गोंडावन कोयला के लिए प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो झारखंड राज्य जो है वो गोंडावन कोयला के लिए फेमस राज्य है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से यानी कि जो चार ऑप्शन दिया हुआ इसमें से आपको बताना है कि कौन सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है। तो गंगा डेल्टा जो है ये सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। गंगा डेल्टा जो है ये सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन है मेघानगर की जनसंख्या कितनी होती है? तो मेघानगर की जो जनसंख्या होती है वो पचास लाख से अधिक ही होती है, याद रखिएगा मेघानगर की जो जनसंख्या होती है वो पचास लाख से हमेशा अधिक ही होती है, यानी ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि फरीदाबाद किस राज्य का एक शहर है? तो आप लोग को पता ही होगा उत्तर प्रदेश राज्य का एक शहर है फरीदाबाद, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है हमारा कि गेहूं के लिए आदर्श तापमान कितना होना चाहिए, यानी कि गेहूं, गेहूं की रोपाई करने के लिए आदर्श तापमान कितना होना चाहिए होइए, तो 10 से 20 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए गेहूं की खेती के लिए आदर्श तापमान, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। और ये गेहूं की खेती होती कब है, तो आप लोग जानते होंगे कि नवंबर दिसंबर के मंथ में गेहूँ की खेती होती है और उस समय जो तापमान रहता है वो 10 से 20 डिग्री रहता है हमारे बिहार, उत्तर प्रदेश, हरियाणा इस सब राज्यों में। इसलिए गेहूँ की खेती कब किया जाता है, तो नवंबर दिसंबर में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर है, तो नर्मदा नदी पर है सरदार सरोवर परियोजना, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सरदार सरोवर परियोजना जो है नर्मदा नदी पर है। और लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि बाबूदन पहाड़ी है, तो बाबूदन पहाड़ी कहाँ पे है, तो कर्नाटक में स्थित है बाबूदन पहाड़ी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इसी के साथ वीडियो पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। और पीडीएफ के बारे में आप लोग को बता दिए, क्योंकि इस पीडीएफ जो है ऑलरेडी कई सारे बच्चे ले चुके हैं, आप भी ले सकते हैं और अपनी तैयारी को और अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और जो कुछ बच्चे अभी कुछ भी नहीं पढ़े होंगे वो इस पीडीएफ को भी ले सकते हैं, और जो बच्चे सब कुछ पढ़ लें वो भी इस बच्चे को ले सकते हैं। आप पूछिए ऐसा क्यों, तो जो बच्चे अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े वो इस पीडीएफ को लेकर के अपनी अच्छी तैयारी को और अच्छे कर सकते हैं। और जो बच्चे पहले से पढ़ चुके हैं या थोड़ा मोड़ा पढ़ लिए हैं तो वो देख सकते हैं, अपने आप को एनालाइज कर सकते हैं कि वो अभी तक वो कितना पढ़े हैं, उनसे क्वेश्चन बन पा रहा है कि नहीं पा रहा है, क्योंकि जो जो क्वेश्चन इस साल आने वाले हैं वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वही सब प्रश्न को इस साल उस पीडीएफ में ऐड किए हैं। तो आप लोग जो, जो तैयारी कर लिए वो देख सकते हैं कि उनको किस तरह की तैयारी हो चुकी है, और अपने आप को एनालाइज खुद से कर सकते हैं। समझ गए? तो आप लोग इस पीडीएफ को जरूर जरूर ले ही लीजिएगा। पीडीएफ का प्राइस सिर्फ पच्चीस रुपये, ताकि किसी के पास कोई एक्सक्यूज नहीं रहे, हर बच्चा पीडीएफ ले सके। और इस नंबर पर आप लोग मैसेज करके इसको ले सकते हैं। ठीक है, तो आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।